मोदी सरकार चीन को देने जा रही है ये बड़ा झटका। मोदी सरकार चीन को बड़ा झटका देने जा रही है। दरअसल अब भारत चीन सहित कई देशों से ऊर्जा और प्रसारण उपकरण के आयात को बंद करने की दिशा में काम कर रहा है। इसके लिए सरकार देश में तीन विनिर्माण केंद्र खोलने की योजना बना रही है, जिनमें इन उपकरणों को बनाया जाएगा। पिछले वर्ष भारत ने चीन से लगभग बाईस हजार करोड़ रुपए के बिजली और ऊर्जा उपकरण खरीदे थे। इसके कारण देश के घरेलू उद्योग को बड़ा नुकसान पहुंचा है। आने वाले समय में चीन से आयात होने वाले इन उपकरणों को पूरी तरह से बैन कर दिया जाएगा। joe biden के अमेरिका के राष्ट्रपति बनते ही क्यों खुश हुआ पाकिस्तान? joe biden ने अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव में शानदार जीत दर्ज की है। अब वे अमेरिका के नए राष्ट्रपति होंगे। लेकिन इस बीच joe biden के राष्ट्रपति बनते ही पाकिस्तान में खुशी का माहौल है। दरअसल joe biden का पाकिस्तान से पुराना रिश्ता है। joe biden के पाकिस्तान के साथ सौहार्दपूर्ण संबंध रहे हैं, लिहाजा वे पाकिस्तान के साथ कड़ी कार्रवाई करने से बचेंगे। जबकि डोनाल्ड ट्रंप से पाकिस्तान की सरकार नाराज थी, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान की आर्थिक मदद रोकने के साथ साथ आतंकवाद के मुद्दे पर लगातार पाकिस्तान को फटकार लगाई। इसलिए joe biden के जीतने से पाकिस्तान में खुशी का माहौल है। अमेरिका ने अलगाववादी संगठन ETIM को आतंकी संगठनों की सूची से हटाया, चीन ने जताई कड़ी नाराजगी। अमेरिका ने उइगर मुस्लिमों के अलगाववादी संगठन ETIM यानी ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट को आतंकी संगठनों की सूची से हटा दिया है, जिससे चीन अमेरिका पर भड़क गया है। चीन ने कड़ी नाराजगी जताते हुए कहा कि इससे अमेरिका का वैश्विक आतंकवाद के खिलाफ दोहरा चरित्र उजागर हो गया है।